नमस्का, मैं होसासी आयो जर्खन की टॉप 25 पर मों खबर जानते हैं केंप में किसान के सिसी के लिए आवेदन दे सकते हैं आवेदनों पर 15 दिन के अंदर करवाई पूरी कर ली जाएगी यह निने सुक्रवार को डी सी संदीप सिंग के अध्यक्सा में होई जीलास तरीय सलाकार समीती के बैठक में लिया गया डी सी ओफीस के सभागार में होई बैठक में बैंकों की और से पिछले वी तिये वर्स में दिये गए लोग के बारे में भी जनकारी ली गई पांच बैंक सकाओं पंजाब निशनल बैंक की गोविंद पूर टूंडी वा ओंजाडी तथा SBI पोखरिया वा महुदा सकाओं म सनिवार के दक्षिन पची मांसुन के दस्तक देने के साथ ही किसानों के चेरे पर खुसी की लहर दड़ गई है लगभग पूरे राज में रिमजी बारिस से मौसम सुहाना हो गया है इस बीच मौसम विभाग ने साहिव गंज, पाकुड, गोड़ा, दुमका और जामता में अनेक अस्थानों पर भारी बारिस की चेतावनी दी है बता दे रांची में मौसम विभाग के प्रवारी अविसेक आनद ने बताया कि नीमित समय से लगभग एक सप्ता बिलम से सनिवार को जारखन के उतर पुर्व इलाकों से मांसुन ने परवेस किया है उतर पुर्व के जीलो, साहिव गंज, पाकुल, गोड़ा, दुमका एवं जामतरा में मांसुन की पहली बारिस हुई है सीम हेमन्त 26 जून को कर सकते हैं पुरानी पेंसन की घोसना जारखन के मुक्ष मंतरी हमन्सुन ने राज कर्मियों को पुरानी पेंसन योजना की सौगात देने का संकेत दिया है उन्होंने ट्विट कर कहा है कि पुरानी पेंसन योजना की बाहाली के लिए सरकारी कर्मियों ने लंबा संभर्स किया है अब वादा निभाने का समय आ गया है सुत्रो ने बताया है कि 21 जून को केबिनेट की बैठक में इसको सुविक्रिती मिलने की संभावना है 26 जून को नेशनल मुवमेंट फोर ओल्ड पेंशन इसकीम जारखन में रांची के बीरसा मुंडा फुटबॉल एस्टेडियम में पेंशन जय घोस महा समयलन का आयोजन किया है इसमें जारखन के सीएम मुख्य अतिति होंगे इसमें 50,000 कर्मियों की जुटने की संभावना है संभावना है कि 26 जून को ही मुख्य मंत्री ओल्ड पेंशन इसकीम लागू होगी जारखन के 15,000 क्रीशक मित्र हताल पर गए जारखन के क्रिशक मित्र मांदे की मांगे को लेका हाताल पर चले गए हैं क्रिशक मित्र एसोसियेशन के परदेश अध्याग सासी कुमार भगत ने कहा है जब तक सरकार हमानी मांदे की मांगे को पूरा नहीं करती है तब तक क्रिशक मित्र के सिसी समेथ सभी क्रिशी कारेों से दूर बनाएंगे सासी कुमार भगत ने कहा कि मुख्य मंत्री हमंसुरे ने कहा था कि पारा सिक्षक के बाद क्रिशक मित्रों की बारी है लेकिन अब तक ऐसा होता दिख नहीं रहा जब तक राजी सरकार हम क्रिशक मित्रों का मांदे लागू नहीं करती राजी के लभग 15,000 क्रिशक मित्र हताल पर रहेंगे सोमवार को होगी कुलपतियों की नियुक्ती जब तक रहेंगे सरकारी स्कूलों के सिक्षकों वा बच्चों को डिजिटल सेक्षनिक समागरी उपलब्द कराने की त्यारी है राजी सरकार इसके लिए एजेंसी हायर करेगी जो पांच साल ना केवल डिजिटल सेक्षनिक समागरी त्यार करेगी बलिक पांच साल तक उसका रख रखावा प्रवंधन भी करेगी या एजेंसी कंटेंट और लर्निंग मेनेजमेंट सिस्टम भी त्यार करेगी जिसके माध्यम से बच्चों के सेक्षनिक विकास का आकलन ओनलाइन हो सकेगा जार्खन सिक्षा पर्योजना परिसाद ने इसे लेकर एजेंसी के अचैन की परकिरिया भी सुरू कर दिया प्राइबेट स्कूल के लिए सरकार ने जारी की नई गाइडलाइन रांची डीसी छाई रंजन ने जार्खन के सभी केंद्रिय बिद्यालेओं के परचारेओं के साथ सुक्रवार को ऑनलाइन कंफरेंस किया इस कंफरेंस में गर्मी छुटी के बाद स्कूल को खोले जाने पर विचार भी मर्स किया गया इस conference में DC ने सभी को आने वाले समाई के लिए guideline जारी किया है इस conference के बाद केंद्रिय बिद्याले को अपने rule regulation के अधार पर खोलने के निर्नाय को सभी की सामाती से पारित किया गया वहीं दूसरी ओर सहर के बरतमान हलात को देखते हुए सभी नीजी स्कूल परवंद को ने भी अपने अपने स्कूलों में अपाद बैठा कर इसकूल खोले जाने को लेकर चर्चा की गुट का पान मसाला पर सरकार का बड़ा फैसला जारखन में पान मसाला के 11 ब्रांडों पर परतिबंद लगाया गया है बिभीन जीलों से प्राप्त एक तालीस पान मसाला के नमुनों के जाच में हानिकारक मैगनेसियम कार्बोनेट पाए गए थे जिसके बाद आठ मैज दू हजार बीस को राजे में इसकी बिक्री पर एक साल के लिए रोक लगा दी गई थी पिछले साल भी इस परतिबंद को एक साल के लिए बिस्तार दिया गया था अगनीपथ भरती योजना का रांची में बिरोध अगनीपथ भरती योजना का बिरोध देश के साथ साथ जहारखन में भी सुरू हो गया है जारखन के अलग अलग जिलों में युवाओ के द्वारा बिरोध परदसन सुरू हो गया है। जारखन में कुरोना पकड़ने लगा रफतार। रांची में कुरोना जाच की रफतार काफी धिमी है पर पोजेटिवीटी दर बढ़ गई है। जारखन में अच्छा दिन में सबसे अधिक 155 सेंपल की जाच की गई है। धन्यवाद।